नवस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल में जहां हम बात करने वाले हैं 14 मई के राशी फल जी हां दोस्तों आज आई पेल 2022 में भिटती रिखेगी कॉलकादा नाइट राइडर्स वनाम सन्राइजर हाइदरबाद और ये मैच होगा एक नॉक आउट मैच जी हां क्योंकि दोनों ही टीम फिलाल साथवे रो आठवे पायदान पर बनी है जो भी टीम आज हारेगी उसे टिकेट मिलेगा घर वापसी का या उसो चलिए जान लेते हैं कि आज का राशी फल किस प्लेयर के लिए कितना मीठा होगा और इसके लिए कितना करवा शुरू करते हैं सबसे पहले कॉलकादा नाइट राइडर्स के प्लेयर से तो बात करें अगर आंडे रसल की तो 50-50% चांसे है परफॉर्म करने के इसके अलावा सुलीन दवायन के अगर बात करें तो अगर पास्ट एक्स्पीजियन्स को यूज करेंगे तो एक मैच विनिंग परफॉर्मेंस यहां दे सकते हैं इसके अलावा बात करें अगर रिंकु सिंग की तो 50-50% चांसे परफॉर्मेंस के फिंच और उमेश यादव यहां गेम चेंजर बन सकते हैं इसके अलावा शेस अईयर, अनकुल रॉय, टिम साउधी और शिवम मावी मैच विनिंग परफॉर्मेंस इन में से दे सकते हैं इसके अलावा नितिश राना का परफॉर्मेंस आज अतना अच्छा नहीं रहेगा और बात करें यहां सन्राइजर हैदरबाद के प्लेयर्स की तो विलियम सन आज एक अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं इसके अलावा अभिशेक शर्मा और फजल हक फारो की शायद प्लॉप रहेंगे और इडन मार्कम अब पूरन की बात करें तो फिप्टी फिप्टी चांसल है परफॉर्मेंस इसके शशांक सिंग और कार्तिक त्यागी यहां गेम चेंजर बन सकते हैं हाइदरबाद के लिए उम्रान मलिक आज एक मैच विनिंग परफॉर्मेंस कर सकते हैं जगदि सुचित का परफॉर्मेंस आज अतना अच्छा नहीं होगा भुवनेश्वर कुमार भी बन सकते हैं गेम चेंजर और आहुल त्रिपाटी अगर फोकस्ट रहेंगे तो एक बड़ा परफॉर्मेंस उनसे भी दिख सकता है दोस्तो आप हमें जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में कि आज कौन सी टीम अपना कारवा आगे लेकर जाएगी क्या ओके क्यार होगी या हैदरबाद बताएं हमारे कमेंट सेक्शन में इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें बेल आइकन के साथ धन्यवाद